JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। अपनी ज़िंदगी में आप ढेर सारी ढेर सारी सफलता हासिल करें। आप जो भी पाना चाहते हैं, जो सही है आपके लिए, जो पॉजिटिव है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। आज पता है आपको कितने इंटरेस्टिंग टॉपिक पे रीडिंग होने वाली है। आपके जो वर्तमान पार्टनर हैं, जो इस वक्त आपके दिल दिमाग में छाए हुए हैं, इनका आपसे पूर्व जन्म में क्या रिश्ता था और कैसे रिश्ता था, इस जन्म में क्या चल रहा है, क्यों चल रहा है, सब बताने वाले हैं। आपको पता है इस जन्म में हमारी 80% जो समस्याएं होती हैं ना, वो पूर्व जन्म से जुड़ी हुई होती हैं, पास्ट लाइफ से जुड़ी हुई होती हैं। कभी-कभी हम सोचते हैं ना कि ऐसा क्यों हो रहा है, हमें कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है। बहुत सारी घटनाएं सडनली घटती हैं, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती हैं, कभी अच्छी कभी बुरी, हम समझ नहीं पाते कि क्या हो रहा है ये। चाहे करियर हो, चाहे फैमिली हो, चाहे लव लाइफ हो, कुछ भी कुछ भी। तो आज हम बताने वाले हैं आपको कि अभी इस जन्म में जो घट रहा है वो क्यों घट रहा है, इसका पूर्व जन्म से क्या संबंध है, और आपके जो वर्तमान पार्टनर हैं इनका आपसे पूर्व जन्म में क्या रिश्ता था, कैसा रिश्ता था। ठीक है, तो रीडिंग पूरी देखिए, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। हम्म हम्म चलिए 2 मिनट का मेडिटेशन करते हैं, उसके बाद आपको एक पाइल चूज़ करनी है। ठीक है, आंखें बंद कर लीजिए। हम सबसे पहले आ, गायत्री मंत्र का उच्चारण करेंगे। आप भी हमारे साथ गायत्री मंत्र का उच्चारण करें। ठीक है। हम्म ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हम आशा करते हैं कि आपका मन थोड़ा सा शांत हुआ होगा। चलिए अब एक पाइल चूज़ कर लीजिए, उसके बाद आप अपनी रीडिंग देखिए। देखिए तो सही कि कैसा कनेक्शन था, हम्म, किस तरह का था और इस जन्म में क्या चल रहा है।
अगर किसी वजह से ऐसा होता है कि जो ऑप्शन आप चूज़ करते हैं वो मैच नहीं करता, तो दूसरा ऑप्शन ज़रूर सुनकर देखें, क्या पता कि वो मैच कर जाए, क्योंकि जनरल रीडिंग है ये, समझदारी तो दिखानी चाहिए ना। हम्म, ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए अब आप लिखिए कि हाँ, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, ईश्वर की कृपा से मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा हूँ। एंजल्स की ब्लेसिंग्स हमेशा मेरे साथ रहती हैं, मेरा कभी कोई काम नहीं रुकता, क्योंकि उनका आशीर्वाद, उनका प्यार हमेशा मेरे साथ रहता है। लिखिए, इसी वक्त लिखिए, क्योंकि हम जैसा लिखते हैं हम वैसा ही मैनिफेस्ट करते हैं। और हाँ, ये लिखने के बाद रीडिंग कितनी रेजोनेट हुई ये बताना बिल्कुल मत भूलना। आपको पता है, जब आप ये बताते हैं ना तो हमें बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हम्म? और हमें एक मोटिवेशन मिलता है, आत्मविश्वास बढ़ता है हमारा, है ना। आपके वर्तमान पार्टनर से आपका पूर्व जन्म में क्या रिश्ता था, कैसा रिश्ता था, हम्म, और अभी क्या चल रहा है, ये बताने से पहले साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं, ठीक है। देखिए इधर ना जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि बहुत स्ट्रांग है। उसके बाद है यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, ठीक है। हम्म, एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी है, मेष, सिंह, धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है, बट थोड़ा सा कम है। हम्म, जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की तेरह तारीख, पंद्रह तारीख और सत्रह तारीख, दो तारीख, दस तारीख, तीन तारीख, आठ तारीख, छः तारीख, सत्ताईस तारीख, बीस तारीख, ग्यारह तारीख, उनतीस तारीख, हम्म, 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 चौबीस तारीख, छब्बीस तारीख, इकतीस तारीख, एक तारीख, ठीक है। यह है इनकी डेट ऑफ बर्थ। अब हम बर्थ मंथ बताते हैं, जुलाई, सितंबर, मार्च, फरवरी, नवंबर, अक्टूबर, अप्रैल, ठीक है। चलिए हम इनके नेम का इनिशियल बताते हैं आपको, G A U L P R V C O M K Z I T, ठीक है। इनका आपसे जो रिश्ता था ना पूर्व जन्म में, वो हस्बैंड वाइफ का था। जी हाँ, आप दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, मैरिड कपल थे, आपके दो बच्चे भी थे। हम्म, और पास्ट लाइफ में आप दोनों ने लव मैरिज की थी, लेकिन उस रिश्ते को फैमिली ने स्वीकार किया था, उस रिश्ते को फैमिली ने स्वीकार किया था और अच्छे से शादी भी हुई थी आप लोगों की। मतलब कि आपके वर्तमान जो पार्टनर हैं, ये हो सकता है अभी जैसे भी है आपके साथ, लेकिन पूर्व जन्म में आपकी बहुत अच्छी गृहस्थी थी, लाइक बहुत अच्छी मैरिड लाइफ थी, बहुत अच्छी। लेकिन पता है क्या है, धीरे धीरे आपके कनेक्शन में नेगेटिविटी आने लगी, धीरे धीरे ट्रस्ट इश्यूज बढ़ने लगे। प्यार बहुत था, लेकिन आपको पता है जब हमारे रिश्तों में कोई सा भी हमारा रिश्ता हो, जब हमारे रिश्ते में किसी थर्ड पार्टी की एंट्री हो जाती है, थर्ड पार्टी कोई दोस्त हो सकता है, कोई रिलेटिव हो सकता है, कोई भी अदर पर्सन, जब वो हमारे बीच मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने लगता है तो ट्रस्ट इश्यूज क्रिएट होने लगते हैं, ठीक है। तो आपके रिश्ते में ट्रस्ट इशू होने लगा, फिर आप दोनों ही एक दूसरे से लड़ने लगे, झगड़ने लगे, एक दूसरे को कंट्रोल करने लगे, एक दूसरे को कंट्रोल करने लगे, और जबकि गलत कोई भी नहीं था, लेकिन बस गलत दिखाया जा रहा था, क्योंकि वहाँ पर डेविल एनर्जी एंटर कर चुकी थी आपके रिश्ते में और बहुत बुरी तरह से आपके रिश्ते को तोड़ने की पूरी प्लानिंग चल रही थी। आप रात रात भर रोते थे इनके लिए, आपको नींद नहीं आती थी, आप बहुत इमोशनल थे, आप मेंटली इमोशनली बहुत डिस्टर्ब हो गए थे, बहुत ज़्यादा। आप बस यही सोचते थे, आपके बच्चे भी थे, जी हाँ, आपकी दो बेटियां थीं, समझ रहे हैं? मतलब कि इतनी अच्छी गृहस्थी, आप सोचिए महज मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से। आपको पता है जो डेविल एनर्जी होती है ना, नेगेटिव सोल्स जो होती हैं, वो क्या करती हैं, वो हमारे रिश्तों में ऐसे ही छोटी-छोटी बातों पर मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करती हैं। कभी-कभी वो किसी का सहारा ले लेती हैं। ऐसे ही आपके रिश्ते में जो डेविल एनर्जी थी, उसने किसी का सहारा लिया और आपके रिश्ते को कहीं ना कहीं तोड़ दिया।
ठीक है, आपके रिश्ते को तोड़ दिया। अब देखो, हम यहाँ पर अंत की बात नहीं करेंगे कि किसकी कैसे डेथ हुई, लेकिन पूर्व जन्म में आप दोनों हस्बैंड वाइफ थे, बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था, बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत अच्छी मैरिड लाइफ थी, लव मैरिज थी, सबने एक्सेप्ट किया था, लेकिन महज मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से रिश्ता टूटा। समझ रहे, मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से। और ये जो थे आपके हस्बैंड या वाइफ जो अभी इस जन्म में है, ये आपको छोड़कर चले गए। आप अकेले ही अपने दो बच्चों को लेकर रह गए, आप अकेले ही रोते रहे, सोचते रहे, रोते रहे, सोचते रहे। ऐसे ही आपका पूर्व जन्म बीता ये सोचकर कि कहाँ कमी हुई। और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ पता तब होती है जब हम लव मैरिज करते हैं, जब हम अपनी पसंद से शादी करते हैं, अपनी फैमिली के खिलाफ जाकर शादी करते हैं। फैमिली को मनाया तो बड़ी मुश्किल से, फैमिली मान नहीं रही थी, लेकिन तकलीफ़ कितनी होती है जब हमारी चॉइस एक समय पर गलत ठहराई जाती है, जब लोग कहते हैं कि और कर लो शादी, और न मानो किसी की बात, तो कितनी तकलीफ़ होती है, कितनी तकलीफ़ होती है। माता पिता शादी कर दे तो हम हक से लड़ पाते हैं कि आपने कहाँ बांध दिया, आपने कहाँ शादी कर दी, लेकिन जब हम खुद करते हैं तो फिर किसी को कुछ बोल नहीं सकते, किसी से कुछ कह नहीं सकते। और एक ऐसी ही घुटन देकर आपके ये पार्टनर आपको छोड़कर चले गए थे, ये देकर घुटन कि कहाँ गलती हुई, क्या हुआ, और जैसे कि अपने ही फैसले पर, अपने फैसले पर अफसोस हुआ कि मैं गलत थी जो मैं इस इंसान को पहचान न सकी, मैं गलत थी या फिर मैं गलत था जो मैं समझ न पाया। ऐसे करके ये रिश्ता आपका पूर्व जन्म में टूटा था, लेकिन प्यार नहीं मरा क्योंकि वो लव मैरिज थी। समझ रहे हो, जिस रिश्ते में किसी को टूट कर किसी ने चाहा हो तो वो प्यार कभी मरता नहीं है। आपको पता है, हमारी आत्मा सिर्फ कपड़े बदलती है, सिर्फ शरीर बदलती है, हमारी आदतें, हमारी आदतें, हमारी अच्छाई बुराई सब हूबहू वही होती है। हमारे बहुत सारे पूर्व जन्म के रिश्ते भी इस जन्म में हमारे साथ होते हैं। तो देखो, अब इस जन्म की बात करते हैं। आपका पूर्व जन्म हमने बताया कि क्या कनेक्शन था, लेकिन अब फिलहाल पूर्व जन्म तो जो बीत गया वो बात गई, इस जन्म में क्या चल रहा है वो हम आपको बताते हैं। इस जन्म में देखो, आपके जो पार्टनर हैं, आपके जो पार्टनर हैं इस जन्म में, हमें नहीं लगता कि शादी हुई है इस जन्म में, अभी अभी शादी नहीं हुई है बहुत सारे लोगों की ना, अभी शादी नहीं हुई है, लेकिन इस जन्म में भी आप लोग सेपरेट हैं। अब रीज़न बताते हैं, इस जन्म में जो आपके पर्सन हैं वो बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है आपको लेकर, ईगो एटीट्यूड बहुत ज़्यादा है। जैसे कि या आपको पास्ट लाइफ में छोड़ के गए थे महज मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, अपना ईगो अपना प्राइड दिखा के, ट्रस्ट इशू करके। जैसे कि एक ऐसा होता है ना कि इन्होंने आप पे ही उल्टा ब्लेम किया कि आप इन्हें धोखा दे रहे हो, आप इन्हें चीट कर रहे हो, इस तरह आपको ही उल्टा सीधा बोलकर चले गए थे। और अंत अंत तक ये अपने फैसले पर अडिग रहे, अंत अंत तक इन्हें आपकी पवित्रता, इन्हें आपकी अच्छाई नज़र नहीं आई। तो इस जन्म में भी कुछ ऐसा है, इस जन्म में भी कुछ ऐसा है। हम ये नहीं कहेंगे कि इस जन्म में हो सकता है कि ट्रस्ट इशू इस जन्म में भी हो, लेकिन इस जन्म में भी हमें आप इंतज़ार करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस जन्म में भी आप इनसे बहुत प्यार करते हैं, हाँ आप इनसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन इस जन्म में भी आप इंतज़ार कर रहे हैं, आप इनके एक्शन का इंतज़ार कर रहे हैं। इस जन्म में भी जिन लोगों की अभी थोड़ी बहुत बातचीत होती है तो हर पल एक डर लगा रहता है कि अब ख़त्म कि तब ख़त्म। जैसे कि रिश्ते की डोर इतनी नाजुक है कि कभी भी टूट सकती है, कभी भी टूट सकती है। हर पल एक डर लगा रहता है। और ये बात सोचने वाली यहाँ पर है कि इस जन्म में बहुत सारे लोगों की अच्छी दोस्ती तो है, हो सकता है आप लोग पहले दोस्त बने हों, फिर एक दूसरे के करीब आए हों, लेकिन इस जन्म में जैसे एक होता है ना कि किसी को लेकर हम बहुत सीरियस होते हैं, लेकिन ये आपको लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है। इनको लगता है कि एक होता है ना कि हो जाए तो ठीक और ना हो तो ठीक, जैसे कि मस्त है कि जितना आप परवाह कर रहे हैं कि अगर हम अलग हो जाएंगे तो क्या होगा, अगर ये होगा तो क्या होगा, पर पता नहीं क्यों ये आपको लेकर इतना ज़्यादा कुछ नहीं सोच रहे हैं, नहीं सोच रहे हैं इस जन्म में। और इस जन्म में भी बहुत सारे लोगों के साथ धोखा हो चुका है और ये आपको छोड़कर जा चुके हैं। या तो इन्होंने किसी और से शादी कर ली है, या बहुत जल्द ये शादी करने वाले हैं, या फिर ये ऑलरेडी मैरिड हैं। अब हम बताते हैं, अब हम बताते हैं कि इस बात का पूर्व जन्म से क्या रिश्ता है। इस बात का पूर्व जन्म से ये रिश्ता है कि इन्होंने जो पूर्व जन्म में बोया था ना, वो अभी इस जन्म में इन्हें काटना है। ये जो इस जन्म में आपको दर्द दे रहे हैं वो आपको नहीं दे रहे हैं, ये खुद के दर्द की तैयारी कर रहे हैं। लाइक इनका कर्म है ना, आपके साथ रहेंगे तो लाइफ हैप्पी हैप्पी होगी, लेकिन अब इनका कर्मा है तो वो तो इन्हें क्लियर करना पड़ेगा। अब इस जन्म में भी आपको धोखा दे रहे हैं। आप इनके लिए रोते हो, आप कहते हो कि तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो कुछ बोलते ही नहीं है ये कि जैसे कि हाँ नहीं पड़ता।
और इस जन्म में भी चीज़ें टूटने की कगार पे हैं, लेकिन वो बात है ना कि आप प्यार बहुत करते हैं, आप बहुत प्यार करते, आप चाहते हैं कि ये इंसान आपके लिए एक्शन ले, आप चाहते हैं इनके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी जीना, आप चाहते हैं कि इन्हें सही और गलत का अंदाज़ा लगे, इन्हें सही और गलत का पता चले। आप चाहते हैं कि आपके लिए कमिटमेंट, आपको कमिटमेंट दें। अच्छा, लॉन्ग डिस्टेंस इशू है इस जन्म में, बहुत सारे लोगों का डिस्टेंस रिलेशनशिप है, लेकिन जो सुकून, जो खुशी आपको इनके साथ मिल रही है या फिर मिलती है, वो किसी और के साथ नहीं मिलती है, क्योंकि आपने पूर्व जन्म में ही इन्हें इतना चाहा है कि वो प्यार आज भी आपकी आत्मा में है, वो चीज़ें आज भी आपके सबकॉन्शियस में हैं। और इनको देखकर जब भी आप इन्हें पहली बार आपने देखा होगा या फिर तो पता नहीं क्यों ऐसा लगा होगा आपको कि जैसे पहले से सब कुछ जानते हैं, बहुत खिंचाव महसूस हुआ होगा आपको इनकी तरफ, बहुत अपनापन। लेकिन इस जन्म में आपके साथ एक समस्या होगी, लेकिन इस जन्म में एक चीज़ आपको बहुत परेशान करती होगी, वो यही है कि आपको बदनामी का बहुत डर लगता होगा। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, चिल करते हैं, अरे हटाओ जो होगा सो देखा जाएगा। आपको पता नहीं हमेशा डर लगता है कि कहीं कोई कलंक ना लग जाए, कहीं कोई आपको बदनाम ना कर दे। छोटी-छोटी चीज़ों से आपको बहुत इनसिक्योरिटी फील होती है, जैसे कि आपका नाम ख़राब हो जाएगा, आपकी छवि ख़राब हो जाएगी। आप बहुत सोचते हैं कि अगर मैंने उनसे बात की तो वो क्या सोचेंगे, अगर मैंने उनसे बात की तो वो क्या सोचेंगे। इस जन्म में ये डर आज भी आपके अंदर है। पता है क्यों? क्योंकि पूर्व जन्म में ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपका रिश्ता, आपका प्यार आपसे दूर हो गया था। और इस जन्म में आपको तभी बहुत डर लगता है कि पता नहीं कोई क्या सोचेगा, पता नहीं कोई क्या सोचेगा। आप जब पहली बार इनसे मिले होंगे तो आपको बहुत प्यार महसूस हुआ होगा, लेकिन एक होता ना कि देखने में भी डर लगना, बात करने में भी डर लगना कि यार पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या होगा। आपने कोशिश भी की होगी इनसे भागने की, लेकिन भाग नहीं पाए। आप इनके करीब आ ही गए, आपको इनसे प्यार हो ही गया, वो आत्मा आपकी इनकी तरफ खींच कर ले गई आपको। वो है ना, बाकी है ना आप दोनों का पूर्व जन्म का, जो जहाँ से छूटा था वो इस जन्म में यहीं से शुरू होना है। ये तो गुड न्यूज़ दे दी हमने, है ना। देखो, जो चीज़ें पूर्व जन्म में जहाँ से छूट गई थी वो इस जन्म में वहीं से स्टार्ट होंगी, लेकिन आपको बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा। अब हमें नहीं पता आपके पास समय है कि नहीं है। जैसे कि हो सकता है कि आपकी शादी के लिए आपकी फैमिली वाले फोर्स करेंगे, या फिर आप लोग ज़िंदगी के उस दौर पे ही मिले हों जब आप दोनों की शादी हो गई हो, लेकिन इस जन्म में चीज़ें वहीं से स्टार्ट होंगी।
जैसे कि एक बिगनिंग होगी, एक न्यू बिगनिंग होगी इस रिश्ते की, लेकिन तब जब ये अपना कर्मा क्लियर कर लेंगे। अभी इस जन्म में इनको दर्द मिलने हैं। इस जन्म में भी पता है नेगेटिविटी है, इस जन्म में भी है। ये जो झुकते नहीं है ना, ये उसी नेगेटिव एनर्जी की वजह से। जैसे कि चाहे इनकी कितनी भी गलती हो, पर इन्हें झुकना नहीं है, अपने आप को ही सही साबित करना है। ईगो, एटीट्यूड, अहंकार बहुत ज़्यादा है इनके अंदर। खुद को ही सही समझना है, आपको ही गलत ठहराना है और खुद छोड़ के बार बार जाने की धमकी देना है। जैसे कि रिश्ता सिर्फ आपका है, इनका नहीं है। जैसे कि दर्द सिर्फ आपको होगा, इनको होता ही नहीं है। एक होता है ना, जब कोई बार बार छोड़ के जाने की धमकी देता है तो यही फील होता है यार, मतलब अगर हम अलग हो जाएंगे तो सिर्फ हमें दर्द होगा क्या, इसे नहीं होगा क्या? इसका मतलब प्यार नहीं है। तो इस जन्म में पता है, इस जन्म में आप दोनों मिले तो सही, लेकिन इस जन्म में अभी इन्हें आपसे उस तरह का प्यार नहीं है। अभी ये आपको लेकर इतने सीरियस नहीं है। ये अभी आपको लेकर इतने सीरियस नहीं कि आपके लिए कुछ भी कर गुजर जाएं, नहीं। तो इस जन्म में अगर ये आपको छोड़ चुके हैं तो आप वेट करिए, और नहीं छोड़ा है तो ये छोड़ने वाले हैं आपको, ये छोड़ेंगे, क्योंकि इनको जो दर्द मिलेगा वो आपके द्वारा नहीं मिलेगा, वो किसी और के द्वारा मिलेगा, किसी और के थ्रू मिलेगा, क्योंकि वो इनका कर्मा है, इनका अपना कर्मा है। और जब ये आपको छोड़कर चले जाएंगे, जिसके पास भी जाएंगे, किसी से शादी कर लेंगे, किसी के साथ रिश्ते में आ जाएंगे, या फिर अगर आपकी शादी इस जन्म में मान लो कुछ लोगों की हो भी गई है तो अपनी फैमिली की वजह से आपको छोड़ देंगे, तो इनको दर्द मिलना है, बस कहीं ना कहीं से मिलेगा मिलेगा, ठीक है। इनको दर्द मिलना है, उसके बाद इन्हें एहसास होगा, जब इनका पूरा कर्मा क्लियर हो जाएगा तब इन्हें एहसास होगा, तब इन्हें आपके प्रति प्यार जगेगा, तब इन्हें आपकी याद आएगी, तब इन्हें गिल्ट होगा, बहुत अफसोस होगा, बहुत बर्डन फील करेंगे, आपको बहुत याद करेंगे, और तब सच झूठ सही गलत सब इनके सामने आ जाएगा। इस जन्म में भी हमें लगता है कि बहुत सारे लोगों के बीच अभी भी कोई थर्ड पार्टी है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होती रहती है, ट्रस्ट इश्यूज होते रहते हैं। और सच बताएं, ये तो पॉलिटिक्स कर ही रहे हैं आपके साथ, समझ रहे हो। ये तो अ, जैसे कि जो हैं वैसा दिखा नहीं रहे हैं। मतलब कि हो सकता है कि कभी-कभी एक होता है ना कि इमोशनल हो जाते हो, रो देते हो कि नहीं मैं भी प्यार करती हूँ, मैं प्यार करता हूँ, लेकिन इतना नहीं है जितना आपका है। ये आपके लेवल पर नहीं है अभी, ये आपके लेवल पर अभी आपको नहीं चाहते हैं, ठीक है। चाहेंगे जब इन्हें ठोकर लगेगी, जब इन्हें ठोकर लगेगी, जब इन्हें वही दर्द होगा तब इन्हें आपकी याद आएगी, तब इन्हें अफसोस होगा, तब इन्हें इनके अंदर जो इल्यूजन है ना, जो इनके अंदर भ्रम है ना चीज़ों को लेकर, जब इनका भ्रम टूटेगा तब आप दोनों की न्यू बिगनिंग होगी। मतलब कि आपका प्यार जीतेगा, बस आपको इस जन्म में भी पेशेंस रखना पड़ेगा। अब पता है, अगर पूर्व जन्म में आपने इनकी आस छोड़ दी होती, आपने अंत तक, अंत अंत तक इनके लौट के आने की उम्मीद रखी है, और जब कोई चेतना, जब कोई आत्मा किसी की उम्मीद में, किसी के इंतज़ार में शरीर छोड़ती है, तो वो उसकी ख्वाहिश लेकर इस धरती पर जन्म लेती है, उसकी ख्वाहिश लेकर, तो वो उसे मिलता मिलता है। कितने टाइम बाद मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये तो पक्का नहीं होता कब मिलेगा कैसे मिलेगा, लेकिन मिलता ज़रूर है वो इंसान। इतनी बड़ी दुनिया में हम किसी से यूँ ही अट्रैक्ट नहीं होते। और इधर तो हमें लगता है कि बहुत सारे लोगों का इंटरकास्ट इशू है, रिलीजन इशू भी है, डिस्टेंस इशू तो बहुत ज़्यादा है। हो सकता है कि आप लोग पहले अच्छे दोस्त बने हों, ठीक है, फिर आप पहले इनसे भाग रहे थे, आपको फिर इनसे प्यार हुआ, जब आपको इनसे प्यार हो गया तो जैसे कि आपको ये लगा कि बंदा सीरियस ही नहीं आपको लेकर, जैसे इसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, इस तरह की चीज़ें आपके सामने आई, तो बस वो दर्द, वो पेन, वो तकलीफ़ आपको परेशान करती है। लेकिन पता नहीं क्यों आपको ऐसा लगता है कि मुझे ज़िंदगी इसी के साथ जीनी है, आपको ऐसा लगता है कि मुझे खुशी इसी के साथ मिलेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। आप बस अभी भी इनकी होप नहीं छोड़ते हैं, इनकी उम्मीद नहीं छोड़ते हैं। आपकी आत्मा आज भी इन्हें दिलो जान से ज़्यादा चाहती है, और शायद आपकी आत्मा कहती भी है कि एक दिन हम दोनों मिलेंगे और एक दिन हम दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। जब ये आपके पास लौट कर आएंगे ना, तो इनका सारा कर्मा क्लियर हो चुका होगा। आपका कोई ख़ास कर्मा नहीं है, लेकिन बस ये है कि आगे की जो ज़िंदगी होगी आप दोनों साथ जिएंगे। अगर आप दोनों की शादी हो गई है, शादी हो गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, पास नहीं पर साथ रहेंगे, एक दूसरे के टच में रहेंगे हमेशा, एक दूसरे को हमेशा समझेंगे, प्यार देंगे, रेस्पेक्ट करेंगे। पता है, कोई कभी साथ रहने के लिए नहीं मरता, पास रहने के लिए नहीं मरता। हम बस ये सोचते हैं कि जो हमारा अपना है वो चाहे हमसे कितनी भी दूर क्यों ना रहे, पर वो हमेशा साथ रहने का एहसास कराता रहे, वो ये एहसास कराता रहे कि वो पास ही है, वो साथ ही है। और साथ रहने के लिए, साथ सोने के लिए हर कोई मरता नहीं है। कुछ ही लोग होते हैं जो वासनाओं से भरे होते हैं, जिन्हें साथ ही रहना होता है, लेकिन सच्चा प्यार इधर बहुत ज़्यादा है, ट्रू लव इधर बहुत ज़्यादा है। तो इधर हम देख रहे हैं कि इधर ऐसा नहीं है कि नहीं तुम चाहिए ही चाहिए, तुम साथ चाहिए, पास चाहिए, ऐसा नहीं है। आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत सोल लेवल पर चीज़ों को फील करते हैं, बहुत अंदर से प्यार करते हैं। तो आपको बस यही है कि कोई ना, अगर वो दूर भी है ना, तो बस हम कभी प्यार से बात कर लें, इतना ही काफ़ी है। हमारे बीच सब कुछ अच्छा होना चाहिए।
वो दूर हो जाए, धोखा दे और हमारी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा चल रहा हो, तब भी हम अंदर से डिस्टर्ब रहते ही रहते हैं। तो यहाँ पर आपका यही है कि कोई नहीं, पास ना सही पर हम साथ रहें, एक दूसरे का एहसास हमें होता रहे, हम एक दूसरे को समझते रहें, एक दूसरे की केयर करते रहें, एक दूसरे की मदद करते रहें, एक दूसरे से प्यार करते रहें, बस ये है। तो डियर, इस जन्म में चीज़ें ठीक होंगी, इस जन्म में चीज़ें बदलेंगी, लेकिन बस वही है कि जो इन्होंने पास्ट लाइफ में कर्मा किया है, जो इन्होंने अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल नहीं किया, जो इन्होंने आपका दिल तोड़ा था, जो भी इन्होंने और भी गलतियां की हैं आपको छोड़ने के बाद, तो उन सब का भुगतान तो इन्हें करना ही करना है। वो सब तो इन्हें मिलेगा मिलेगा, उसका तो इन्हें फल मिलेगा मिलेगा। तो इस जन्म में आप देख भी रहे होंगे कि इन, इनके ऊपर बहुत बर्डन है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और जब ये सब भुगत लेंगे, जब सब क्लियर हो जाएगा, तभी आपकी ज़िंदगी में आ जाएंगे और आपके रिश्ते की न्यू बिगनिंग हो जाएगी। तो बस आप हार ना माने, आप पॉजिटिव रहें, अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुनें, अब दोनों के दरमियान सब कुछ ठीक होगा, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। और आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए अब आप लिखिए कि हाँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ और ईश्वर के आशीर्वाद से मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा हूँ, ढेर सारी सफलता हासिल कर रहा हूँ। लिखिए, अभी इसी वक्त लिखिए, क्योंकि हम जैसा सोचते हैं, हम जैसा लिखते हैं, हम जैसा देखते हैं, हम उसी तरह की चीज़ें मैनिफेस्ट भी करते हैं। तो लिखिए, आप इसी वक्त लिखिए, ठीक है। और हाँ, ये लिखने के बाद जब आप पूरी रीडिंग देख लेते हैं, अगर ये रीडिंग आपसे मैच करती है, रेजोनेट करती है, तो कमेंट में हमें बताना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो तो हमें बहुत अच्छा लगता है और हमें एक मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आपके जो वर्तमान पार्टनर हैं, जिनसे आपको प्यार हुआ है, बेशुमार हुआ है, इजहार हुआ है, इकरार हुआ है, पूर्व जन्म में आपका इनसे क्या रिश्ता था, कैसा रिश्ता था, था भी या फिर नहीं, और था तो कैसा रिश्ता था, इस जन्म में क्या चल रहा है ये हम बताने वाले हैं। सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। मतलब कि सारे साइन और एलिमेंट्स बराबर हैं, ठीक है। अच्छा, इनकी डेट ऑफ बर्थ बताते हैं। किसी महीने की तीस तारीख, पंद्रह तारीख, अट्ठाईस तारीख, नौ तारीख, अठारह तारीख, चौबीस तारीख, बारह तारीख, दस तारीख, उन्नीस तारीख, चार तारीख, ग्यारह तारीख, सात तारीख, इक्कीस तारीख, बारह तारीख, एक तारीख, सत्रह तारीख, पाँच तारीख, उनतीस तारीख, ठीक है। इनका बर्थ मंथ बताते हैं। इनका बर्थ मंथ अप्रैल, अक्टूबर, जून, सितंबर, मार्च, अगस्त, दिसंबर। इनके नेम का इनिशियल बताते हैं K I N R D O S M B H U K C L P W Z. ये है इनके नेम का इनिशियल। आपका इनसे पूर्व जन्म में कैसा रिश्ता था? बहुत अच्छी दोस्ती थी आप लोगों की। पता है, एक दूर के किसी दोस्त की शादी थी, जैसे कि आपके होम टाउन से, आपके शहर से दूर, आप लोग किसी पार्टी में मिले थे, किसी शादी में मिले थे, किसी शादी में मिले थे, किसी दोस्त की शादी में, और दोस्ती हो गई, डिस्टेंस रिलेशनशिप था। फिर धीरे धीरे बातचीत होने लगी।
एक बहुत स्पिरिचुअल कनेक्शन था। पास्ट लाइफ में डिस्टेंस रिलेशनशिप था, लेकिन एक स्पिरिचुअल कनेक्शन था। आप दोनों एक दूसरे को बहुत समझते थे, बहुत समझते थे, लेकिन एज डिफरेंस इशू था। पता है एज डिफरेंस इशू था। कोई एक पर्सन मैरिड भी था। दोस्ती बहुत अच्छी हो गई थी क्योंकि आप दोनों ही बहुत स्पिरिचुअल थे। आप दोनों ही एक दूसरे के साथ अपनी अपनी नॉलेज शेयर करते थे, बहुत सारी बातें, मतलब बहुत बहुत पवित्र रिश्ता था आप लोगों का, बहुत पवित्र। लेकिन धीरे धीरे प्यार हो ही गया। बड़ा अच्छा लग रहा हमें स्टोरी सुनाने में, क्योंकि हमारे सामने एक स्टोरी सी है। हम क्या बताएं आपको, आप बहुत इमोशनल थे, बहुत ज़्यादा। लेकिन ज़्यादातर करके हमें ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि देखो, अगर आप मेल हैं या फीमेल हैं, अगर आप फीमेल हैं तो आपकी शादी हुई थी, और अगर आप मेल हैं तो आपके पार्टनर की शादी हो रखी थी। मतलब कि यहाँ पर आप मेल और फीमेल हो, पर पूर्व जन्म में जो फीमेल बॉडी में था उसकी शादी हो गई थी, उसकी शादी हो रखी थी। और एज डिफरेंस इशू था, एज डिफरेंस इशू था, और अभी भी शायद हो सकता है। लेकिन कनेक्शन बहुत प्योर था, बहुत बहुत प्योर कनेक्शन था। लेकिन पता है, आप बहुत ज़्यादा जैसे इमोशनल होते हैं ना, इमोशनल लोग, मदरली लोग, केयरिंग लोग, आपको धीरे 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 इनसे अटैचमेंट बढ़ती जा रही थी। लेकिन आपको ऐसा लग रहा था कि ये गलत है, ये गलत है। मतलब कि पहले अच्छी दोस्ती हुई थी, पर अपनी भावनाएं, अपने जज्बात बताने से डर रहे थे आप, शेयर नहीं करना चाहते थे। प्यार उन्हें भी था, प्यार आपको भी था, लेकिन आप दोनों ही एक दूसरे से अपनी फीलिंग्स शेयर नहीं कर रहे थे। क्यों? क्योंकि आपको लगता था कि इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है, इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है। लेकिन फिर भी हर एक सिचुएशन में कदम कदम पर आप दोनों ही एक दूसरे का बहुत साथ देते थे और एक दूसरे को बहुत अप्रिशिएट करते थे। लेकिन पता है, ज़िंदगी की ख्वाहिश यही थी कि एक साथ जीना है। काश हम एक साथ ज़िंदगी जी पाते, क्योंकि हम एक जैसे हैं, हम एक जैसे हैं, हम एक दूसरे को बहुत समझते हैं। और जिन रिश्तों में अंडरस्टैंडिंग होती है ना, वो बहुत लंबा चलते हैं, बहुत लंबा। ये भी आपके बारे में सोचते रहते थे, ये आपको मैनिफेस्ट करते थे, लेकिन एज डिफरेंस इशू था और लॉन्ग डिस्टेंस भी था, क्योंकि डिस्टेंस में आप लोग किसी शादी पार्टी में मिले थे, तो इस वजह से ये भी आपसे कहने से डरते थे। तो पता है, आपका जो रिश्ता रहा ना, वो बस मन ही मन में रह गया, कह ना पाए एक दूसरे से कि तुमसे बहुत प्यार है, तुम्हारे साथ ज़िंदगी जीनी है, कह नहीं पाए। वो प्यार अंदर ही अंदर, खैर उसने दम तो नहीं तोड़ी, वो प्यार मरा तो नहीं, लेकिन समाज की आ, मान मर्यादा को देखते हुए, लोगों को देखते हुए, और आप जो थे ना किसी बड़ी पोजीशन पर थे, जैसे हो सकता लाइक एक किंग एक क्वीन, इस टाइप की एनर्जी थी आपकी। तो आपको समाज के बारे में सोचना था, लोगों के बारे में बहुत सोचना था। एक बात बताएं आपको, जो हमारे फ्लैट है ना, अभी हम जहाँ रहते हैं, तो सामने से मतलब पास से हाईवे गया हुआ है। कुछ ठरकी ट्रक वाले पता है हॉर्न में क्या बजाते हैं, मैं जट यमला पगला दीवाना। और जब इतने से निकलते हैं, मतलब जितने में हमारी रेजिडेंसी है, जितने में फ्लैट्स हैं सारे, जब हाईवे में जितनी दूर तक फ्लैट है इतनी दूर बजाते हुए निकलेंगे, मैं जट यमला पगला दीवाना और रब्बा इतनी सी बात न जाना कि वो मुझसे प्यार करती है। हम मन में सोचा करते थे पहले कि यार ये ट्रक वाले इतने में क्यों बजाते हैं, और अभी भी हमें समझ में नहीं आया, क्योंकि इन्हें तो लड़की वड़की तो कोई दिखती नहीं होगी लटकी हुई बालकनी में, हाँ वो भी रात में तो और भी नहीं दिखती होगी, लेकिन पता नहीं कितने ठरकी है, मतलब उन्हें बजाना ही बजाना है, इतने में आके ज़रूर बजाना है। और भी नए नए गाने पता नहीं कौन कौन से बजाया करते हैं। अभी हम रीडिंग कर रहे थे, डिस्टर्ब हो गए हम हम कितने भाव से आप लोगों की लव स्टोरी सुना रहे थे, उसने बजा दिया मैं पगला दीवाना। हे भगवान। और थोड़ी दूर पर आके जाके पता पुलिस चौकी है, वहाँ जाके बंद कर देते होंगे ये। ये पुलिस वाले सुनेंगे ना तो कहेंगे फिर से बजा, जरा हम भी सुने। <laughs> गजब। तो देखो उस जन्म में ना, उस जन्म में शादी नहीं हो पाई आप लोगों की। प्यार था, मन में ही था, बहुत सारा था, लेकिन वो भी कहने से डरते थे और आप भी कहने से डरते थे, क्योंकि आपको लगता था कि मेरी एज ज़्यादा है या फिर उसकी एज ज़्यादा है, और आ, कोई एक मैरिड था, समाज की बहुत सारी कुरीतियाँ थीं और इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं था। इस वजह से चीज़ें उस जन्म में सिर्फ यहीं तक ही चली हैं। पर प्यार बहुत था, ज़िंदगी जीने की ख्वाहिश बहुत थी एक दूसरे के साथ। बट जिनकी शादी नहीं हुई थी उन्होंने शादी कर ली थी उस जन्म में, क्योंकि उन्होंने शादी कर ली क्योंकि कोई एक तो मैरिड था ही। अब आप मेल और फीमेल हो, जो मेल बॉडी में था उसने शादी कर ली, मतलब कि कोई थर्ड पार्टी इस रिश्ते में आ गई, लेकिन प्यार तब भी था। अब चलो इस जन्म की बात करते हैं। इस जन्म में आप लोग मिले, इस जन्म में भी कनेक्शन बहुत प्योर है। इस जन्म में भी कोई एक मैरिड है, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि अगर मैरिड नहीं है कोई एक, तो इस जन्म में डिस्टेंस रिलेशनशिप है इस जन्म में भी, और इस जन्म में इंटरकास्ट इशू, रिलीजन इशू भी बहुत स्ट्रांग है। फैमिली इशू तो भर भर के है बहुत ज़्यादा। तो इस जन्म में बात ये चल रही है कि ये जो पर्सन है इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है और इस जन्म में इन्हें आपसे प्यार तो है, बहुत प्यार है, आपसे बहुत प्यार करते हैं। इस जन्म में आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और ज़िंदगी भी जीना चाहते हैं, लेकिन फैमिली इशू की वजह से ये प्यार मुकम्मल नहीं हो पा रहा है। हमें ऐसा लगता है कि इस जन्म में भी आप लोग अलग हो ही गए हैं, इस जन्म में आप लोग अलग हो गए हैं। तो कभी-कभी आप बहुत स्पिरिचुअल हैं, आपको कभी-कभी लगा करता है यार मैंने क्यों प्यार किया, क्योंकि दिन रात दिन रात इनका ख्याल आपके दिल दिमाग से निकलता नहीं है। इस जन्म में आपके पास सब कुछ है, सब कुछ है आपके पास, लेकिन पता नहीं क्यों इस व्यक्ति की ख्वाहिश जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं बहुत ज़्यादा है आपके मन में। जैसे कि रिश्ते आपके पहले भी रहे हैं, लोगों से, लोगों के साथ दोस्ती रही है, सब कुछ ठीक था, लेकिन बस पता नहीं क्यों आपको लगता है कि जो मुझे चाहिए था वो इसमें है और मुझे ज़िंदगी इसके साथ जीनी है। मतलब एक मैरिड लाइफ होती है ना, एक अच्छी सी married life, happy married life, वो मुझे इसके साथ जीनी है। एक जो केयरिंग कनेक्शन होता है ना, जो अंडरस्टैंडिंग वाला, मेच्योरिटी वाला प्यार होता है, वो आप इनके साथ जीना चाहते हैं। लेकिन इस जन्म में फैमिली इशू बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो उनकी फैमिली है तो आपकी फैमिली, क्योंकि इंटरकास्ट इशू है, रिलीजन इशू है और कुछ लोगों का एज डिफरेंस इशू भी है, और जिस वजह से कुछ लोग यहाँ पर सेपरेशन की स्थिति में हैं। तो इस जन्म में भी आप लोग अलग हो चुके हैं, दिल टूट टूटा हुआ है, या फिर कुछ लोग जो है अलग नहीं हुए हैं लेकिन उन्हें हर वक्त यही डर लगता है, क्योंकि इस जन्म में भी हो सकता है कोई मैरिड हो, एक कोई एक मैरिड है या फिर फैमिली इशू है, तो यही लगता है कि इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है और मैं क्यों इस इंसान की तरफ खींची जा रही हूँ, मैं क्यों खींचा जा रहा हूँ इसके साथ। मतलब कि ना चाह कर भी हो सकता है कि आप थोड़ा सा दूरियां बना रहे हो, लेकिन धीरे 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 जैसे कोई है जो आपको उनकी तरफ खींचता है और आपको पता है कि इसका कोई फ्यूचर नहीं है, फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, बर्डन बहुत ज़्यादा है, एज डिफरेंस है हमारे दरमियान, इंटरकास्ट इशू है, बंधे हुए हैं मान मर्यादाओं में, फिर आप अपने आप को कभी-कभी कोसने लगते हैं कि मुझे क्यों प्यार हुआ इससे, क्यों सब कुछ हुआ, क्यों जब हमें एक ही नहीं होना था तो ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, जब वो इंसान मुझे मिलना ही नहीं था तो फिर ये सारी चीज़ें क्यों। कभी-कभी आप ईश्वर से बहुत पूछते हैं, रोते हैं आप बहुत ज़्यादा, पर आप किसी से कह नहीं पा रहे हैं। आपको कभी-कभी गिल्ट होता है कि मैंने क्यों चाहा, मैंने क्यों जानबूझ के इस व्यक्ति के साथ रिश्ते बनाए, कुछ लोगों के लिए, और कुछ लोग तो शायद अभी भी भाग रहे हैं जिनका भी न्यू न्यू कनेक्शन है, क्योंकि उनको खुद भी लगता है कि यार हो सकता है कि वो मैरिड हो, आप भी मैरिड हो, या फिर आपको ऐसा लगता है कि एज डिफरेंस है, लेकिन क्यों आप उनकी तरफ खींचे जा रहे हैं। आप कभी-कभी अपने आप को पीछे करने की कोशिश करते हैं कि मूव ऑन कर लो, छोड़ दो, इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं, सिर्फ दर्द के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे आप उनसे दूर जाने की कोशिश करते हैं, आपको घुटन, एंग्जाइटी, डिप्रेशन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आप बिल्कुल मरने लगते हैं तिल तिल करके। आप अगर दिल मजबूत करके थोड़ा सा अपने आप को रोक भी लेते हैं ना, तो भी आप रह नहीं पाते। फिर आपको कभी-कभी गिल्ट होता है कि मैं क्यों कर रही हूँ, मुझसे क्यों ये गलती हो गई। तो देखो एक बात, ये सब कुछ आपने नहीं किया है, तो गिल्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये प्यार बहुत पवित्र है, ये रिश्ता बहुत पवित्र है, समझ रहे हो। ये एक सोल लेवल का कनेक्शन है, आत्मिक कनेक्शन है, और बहुत सारे लोगों का ट्विन सोल कनेक्शन है, बहुत सारे लोगों का सोलमेट कनेक्शन है। ये कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। और पता है, आप दोनों एक दूसरे को कंप्लीट करते हो। कर्मा कुछ खास नहीं है, लेकिन बस यही है कि अभी ईश्वर नहीं चाहते, बहुत सारे लोगों का इस जन्म में मिलन तो नहीं लिखा इस जन्म में। हाँ, एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन के रह सकते हैं, लेकिन इस जन्म में आप जिनके साथ वैवाहिक जीवन में बंधे हुए हैं, फिर आपके जो पेरेंट्स हैं, तो इस जन्म में फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग रहेगा, तो इस जन्म में तो एक नहीं हो सकते। क्योंकि जो लोग ट्विन सोल जर्नी में हैं उन्हें इनर वर्क करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जो लोग सोलमेट जर्नी में हैं तो वो ऑलरेडी किसी के साथ रिश्ते में हैं और उनकी कोई ख़ास गलती नहीं है जिनके साथ आप रिश्ते में हैं। पर ये जो कनेक्शन है बहुत स्पिरिचुअल कनेक्शन है, बहुत स्पिरिचुअल, समझ रहे हैं आप। तो ईश्वर आपसे ये कहना चाहते हैं, ना आपको रोने की ज़रूरत है, ना आपको गिल्ट करने की ज़रूरत है। अगर आप अपना मणिपुर चक्र बैलेंस कर लेते हैं तो यहाँ पर 50% लोगों के एक होने के चांसेस हैं। 50% में पता नहीं कौन-कौन आते हैं, क्योंकि 50% लोग ऐसे हैं जो इन फ्यूचर एक हो सकते हैं। ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि आप इस वक्त रोने धोने के बजाय अपने आप को सरेंडर करिए डिवाइन को, पूरी तरह से समर्पित कर दीजिए, सब कुछ ईश्वर के ऊपर छोड़ दीजिए और बस आप पॉजिटिव होकर इन्हें मैनिफेस्ट करने लग जाइए। पॉजिटिव होकर इन्हें मैनिफेस्ट करिए और बिल्कुल पॉजिटिव रहिए कि हमारे बीच सब अच्छा हो रहा है और हम ज़रूर एक होंगे, हमारा प्यार दिन रात बढ़ रहा है, हम एक दूसरे को बहुत समझ रहे हैं। इस तरह की चीज़ें खुद से बोलना शुरू करिए। अगर फैमिली इशू है तो धीरे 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 हो सकता है कि चीज़ें बेहतरीन हो जाए। हमने बताया ना कि 50% लोगों के एक होने के चांसेस हैं। इधर इधर बहुत सोल लेवल का कनेक्शन है, बहुत बहुत ज़्यादा, जैसे कि क्या बताएं, एक दूसरे को आत्मा से प्यार करते हैं आप लोग। और हाँ, कुछ लोगों की तो शादी भी हो जाएगी, कुछ लोगों की शादी भी हो जाएगी, भले उनके दरमियान एज डिफरेंस इशू हो, लॉन्ग डिस्टेंस इशू हो, इंटरकास्ट इशू हो, रिलीजन इशू हो। ये जो थर्ड पार्टी इस जन्म में है, कोई भी हो, फैमिली हो, तो फैमिली बहुत समय तक आप लोगों को रोक नहीं पाएगी। अभी हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक कर दिया हो या फिर आपने उन्हें गुस्से में ब्लॉक कर दिया हो। कुछ लोगों के लिए हमें लगता है, क्योंकि देखो उनकी लाइफ में ना संघर्ष बहुत ज़्यादा है और आपकी लाइफ में भी है। मतलब कि इस जन्म में थोड़ा सा वो पुरानी चीज़ें गई नहीं अभी, वो समाज, वो परिवार, वो रिश्तेदारों की फ़िक्र, वो लोगों की फ़िक्र, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, ये डर, ये दर्द आज भी है, ये चीज़ें आज भी हैं। लेकिन आपको होप नहीं हारनी है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों के दरमियान चीज़ें बेहतरीन होंगी। लेकिन हम आपसे सिर्फ इतना ही कहेंगे कि अगर आप वाकई इस जन्म में भी इन्हें अंतरात्मा से चाहते हैं और बहुत चाहते हैं, तो बस इनकी हीलिंग करिए, इनकी लाइफ में जो समस्याएं हैं उसके लिए ईश्वर से प्रार्थना करिए। आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप उसे निभाइए। अगर इस जन्म में आपकी शादी हो गई है किसी के साथ, तो आप अपनी जिम्मेदारी को निभाइए, आप इनसे प्रेम करिए। आत्मा का जो प्यार होता है वो साथ रहने का, पास रहने का मोहताज नहीं होता। अगर आप साथ और पास नहीं भी रहेंगे तो भी चलेगा, लेकिन बस एक दूसरे का हमेशा कदम कदम पर साथ देते रहिए। कुछ लोग इस जन्म में एक हो जाएंगे, पर कुछ लोग अगले जन्म में एक होंगे। हाँ, जो लोग ट्विन सोल जर्नी में हैं उनके लिए चीज़ें थोड़ी सी कठिन हो सकती हैं अगर आप दोनों इनर वर्क नहीं करते हैं तो, वरना इधर जो सोलमेट जर्नी में है उनका एक होना तय है, लेकिन जो ट्विन सोल जर्नी में है उनको थोड़ी सी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, थोड़ी सी। सोलमेट जर्नी वाले मिल सकते हैं, एक हो सकते हैं, लेकिन सभी लोग नहीं, कुछ लोग ही। क्योंकि इधर देखो आपके जो पर्सन है जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, इनकी ज़िंदगी में बहुत बर्डन है, इनकी ज़िंदगी में बहुत समस्याएं हैं और ये समाज का सामना नहीं कर सकते और ये मतलब कि इनके अंदर सामाजिक डर बहुत ज़्यादा होता है, इन्हें अपनी छवि की फ़िक्र बहुत ज़्यादा होती है जैसे पूर्व जन्म में थी।
देखो, स्टेबल है अपनी लाइफ में, सब कुछ है, लेकिन बस समाज का डर है। ये समझते हैं, सब कुछ समझते हैं कि क्या सही क्या गलत, लेकिन ये अपनी फैमिली के खिलाफ नहीं जा सकते, एक्शन नहीं ले सकते फैमिली के खिलाफ जाकर, और समाज से लड़ नहीं सकते। इन्हें दूसरों को जवाब देने में डर लगता है। ये कभी भी आ, मतलब इस तरह की चीज़ों को फेस नहीं कर सकते, ना इन्होंने किया है और इन्हें बहुत डर लगता है। तो ये अपनी फीलिंग्स मार सकते हैं, आपसे प्यार करेंगे ज़िंदगी भर, लेकिन अपनी फीलिंग्स मार सकते हैं, लेकिन आ, ऐसे सबके खिलाफ जाकर आपके साथ रिश्ते आगे नहीं बढ़ा सकते। तो ये कनेक्शन बहुत स्पिरिचुअल है डियर। पास्ट लाइफ में आप लोग बहुत अच्छे दोस्त बने, बहुत अच्छा रिश्ता भी रहा, बहुत प्यार रहा, लेकिन वो बस अंतरात्मा तक ही रहा, शारीरिक लेवल पर और जैसे मैरिड लाइफ जैसी कोई चीज़ें आप लोगों ने नहीं जी पास्ट लाइफ में। इस जन्म में होप है कि फिफ्टी परसेंट लोग एक हो सकते हैं, लेकिन फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए थोड़ी सी समस्याएं हैं। अगर हाँ आप मेडिटेशन करते हैं, पॉजिटिव रहते हैं, तो ईश्वर कहना चाहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें आप इस जन्म में अपनी ज़िंदगी में ठीक कर सकते हैं। ठीक है, आई होप कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में कभी भी नहीं सोचना है, हुँ? क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम ओम साई राम।